आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तुम्हारा क्वेश्चन है the unit of latent heat is. तो हमसे पूछा गया है कि latent heat की यूनिट क्या होती है। तो सबसे पहले latent heat की डेफिनेशन क्या होती है, वो ये होती है कि the heat required to convert a solid into a liquid or vapor or a liquid into vapor, liquid into vapor without change of temperature, change of temperature. तो ये डेफिनेशन होती है हमारी latent heat की। Latent heat क्या होती है? Latent heat वो होती है, किसी भी सब्सटेंस की latent heat होती है वो हीट जो कि रिक्वायर होती है किसी भी सब्सटेंस को कन्वर्ट करने में, चाहे वो सॉलिड स्टेट में हो, सॉलिड को लिक्विड में बदलने के लिए, या फिर उसी सॉलिड को डायरेक्ट वेपर में बदलने के लिए, या फिर लिक्विड को वेपर में बदलने के लिए। लेकिन शर्त ये होती है कि हम टेम्परेचर जो है वो चेंज नहीं करते, विदाउट चेंज ऑफ टेम्परेचर। यानी कि ऐसा ऐसी जो हीट किसी भी सब्सटेंस को आ, आ, के फेज चेंज में हेल्प करे, उस हीट को कहते हैं latent heat. लेकिन उसमें किसी भी तरह का चेंज इन टेम्परेचर नहीं होता, यानी कि हम उसे बाहर से किसी भी तरह की एक्सटर्नल हीट नहीं देते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखते हैं हम, एग्जाम्पल के लिए हम आइस का एग्जाम्पल देख सकते हैं। आइस क्या होती है, वो मेल्ट होती है, आइस मेल्ट्स, और होती सॉलिड स्टेट में है, फिर उसके बाद किस स्टेट में आती है, उसके बाद आती है लिक्विड स्टेट में। तो सॉलिड स्टेट से ये लिक्विड स्टेट में आई, यानी कि इसका फेज चेंज हो रहा है, और चेंज इन फेज होने में जो इसका टेम्परेचर था वो क्या था, zero degree Celsius. Zero degree Celsius पे ये सॉलिड थी और जीरो डिग्री सेल्सियस पे ही ये लिक्विड बनना चालू हुई, यानी कि कोई भी टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ। तो हमारी ये जो हीट जो आ, हुई है एब्जॉर्ब उसके अंदर, आइस के अंदर किसी भी तरह की एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब हुई है, उस हीट को हम कहेंगे latent heat of fusion, latent heat of fusion. Fusion क्यों कहेंगे? क्योंकि हमारा सोल्यूशन जो आइस थी वो थी सॉलिड स्टेट में और बदल रही है लिक्विड स्टेट में, तो फ्यूजन हो रहा है। अगर इनकेस लिक्विड जो है वेपर में बदल रहा है या सॉलिड वेपर में बदल रहा है तो उसे क्या कहेंगे हम? Latent heat of vaporisation. तो इस तरीके से जो है हम latent heat को डिफाइन करते हैं। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? वो होता है L is equal to Q by M। ये होता है हमारा latent heat का फॉर्मूला, जहां पे जो हमारा L होता है, L ये होता है हमारा latent heat. L जो होता है ये होता है हमारा specific latent heat, specific latent heat of substance, latent heat of substance, किसी भी सब्सटेंस की स्पेसिफिक latent heat. स्पेसिफिक क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हम वन किलोग्राम की बात कर रहे हैं, इसीलिए ये स्पेसिफिक है। फिर वन किलोग्राम या फिर वन यूनिट मास की बात कर रहे हैं, इसीलिए हम इसे स्पेसिफिक कहेंगे। फिर क्यू, क्यू क्या है यहाँ पे? क्यू है हमारा यहाँ पे एनर्जी रिलीज या फिर एब्जॉर्ब। एनर्जी जो हमारी रिलीज हुई है, एनर्जी जो रिलीज हुई है या फिर एब्जॉर्ब हुई है, वो है हमारी क्यू, किसी भी तरह का जो हीट ट्रांसफर हुआ है फेज चेंज में। और एम यहाँ पे हमारा मास है। तो अगर हम देखें इस फॉर्मूले को ध्यान से तो यूनिट जो हमारी हीट एब्जॉर्ब्ड और heat release per unit mass जो होती है उसी को हम latent heat या फिर स्पेसिफिक latent heat कहेंगे इस फॉर्मूले के हिसाब से। और इसकी यूनिट क्या होनी चाहिए? क्यू क्या है यहाँ पे? क्यू जो है वो है, उसकी यूनिट होती है joule. Joule is the unit of energy या फिर हीट, हीट या फिर एनर्जी की यूनिट क्या होती है? जूल होती है। और मास की यूनिट क्या होती है? मास की यूनिट होती है किलोग्राम या फिर ग्राम। तो ये किसकी यूनिट है? मास की। तो हमारा जो फॉर्मूला बन, जो हमारा यूनिट बन जाता है इसकी, वो क्या बन जाती है? जूल पर केजी। जूल पर केजी कैसे? क्योंकि जो हमारी हीट है उसे हम डिवाइड कर रहे हैं मास से, तो जो हमारी latent heat है उसकी यूनिट आ जाती है joule per KG according to the formula. तो हमारा आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि joule per KG is the correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।